सो हे दोस्तों कैसे हैं आप सबसों दोस्तों आपको पता ही होगा मी यूए 12.5 का भी सारे डिवाइस के लिए चाइना में रॉल आउट हो ना शुरू हो गया है और आपको पताना चाहूंगा कि जो मी यूए 12.5 का वर्जन रॉम है इसके इंटरनल बिटा डेस्टिंग बाकि सारे डिवाइस के लिए भी चाइना में चल रही है जिने फ्यूचर में अपडेट देखने को मिलेगा बट एक न्यूज आ रही है जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे है इसमें कफी सारे च। अचेंग कीज किया गये होगा, और काफी सारे बग भी फिक्स किया गया है, तो यह हर वीच देखने को हमें मिलते हैं चैंक की बीट शवाइब सकते कर दो अगा तो अगर मैं इसे पड़ूँगा तो बीडियो लंब हो जाएगा, लेकिन काम की बात यह मतलब की बात यह है जैसे कि आप इसके सब से नीचे में देख सकते हैं यहां पर लिखा है इस इस लाश्ट बीट अपडेट फॉर ड्रेड्मी नोट 7 प्रो एंड मैं सीसी 9E और आई पी इसका मतलब यह है कि अब ड्रेड्मी नोट 7 और 7 प्रो के लिए कोई भी और 7S के लिए भी कोई भी MIUI 12.5 की इटर्नल बिटा टेस्टिंग का न्यू वर्जन न्यू बिल्ड नहीं आएगा इस बिल्ड तक उसमें जो भी MIUI 12.5 की रेड्मी नोट 7 सीरिस की बिल्ड में जो भी फीचर्स और फीचर्स जो भी आड़ कर दिये होंगे सिरफ य इसी बिल्ड पर बेस्ट रोम ही आपको स्टेबल में देखने को मिलेगा जब भी Redmi Note 7 सीरिस के लिए आएगा और और कुछ भी ज्यादा चेंजिस और इंप्रूमेंट्स और मतलब फिक्स आपको उसमें नहीं देखने को मिलेंगे तो एक काफी बुरी खबर है Redmi Note 7 सीरिस के लिए और Android 11 का अपडेट तो बिल्कुल ही नहीं मिलेगा Redmi Note 7 सीरिस को मेरे पास कुछ Redmi Note 7S है बट एक बात का मैं आपको शोर्टी करना चाहता हूं Redmi Note 7 सीरिस को में यह 12.5 अपडेट जूरूर मिलेगा थोड़ा लेट मिलेगा तो अगर आप उससे लेट लेटेस्ट अपड को जुरूत बादें और हमारे टानी टाली क्राम चनल को भी आप जोन कर सकते हैं टेक्नोवर्ट हिंदी इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा बट आपको यहीं तक का बिल्ड वर्चन के साथ अपडेट देखने को मिलेगा जो इंप्रोव्मेंट आप तक सीरीज के लिए हम आपको अपडेट कर देंगा तो चैनल को सब्स्राइब करके नोटिकेशन बलको जुरुत बादें तो मिलते हैं आप से अगले वीडियो में आज के लिए इतना ही तक के लिए थैंक्यू वारे मच पर ओचिंग इस वीडियो